देश में वैक्सीनेशन के 102 करोड़ डोज का आंकड़ा पार, रिकवरी रेट 98.19% पहुंचा। सीएम केजरीवाल ने किए रामलला के दर्शन, केजरीवाल के ने साथ किया बड़ा ऐलान, सरकार बनी तो अयोध्या में रामलला के कराएंगे मुफ्त में दर्शन। यूपी बीजेपी पिछड़ा वर्ग सम्मेलन का आयोजन, नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम का आयोजन, सीएम योगी होंगे मौजूद। शेयर बाजार हरे निशान में, सेंसेक्स 30 अंक की तेजी के साथ खुला। AryanKhan से जुड़ी बड़ी खबर, kiran gosavi के सरेंडर की सूचना वायरल, फोन करने के बावजूद नहीं किया आत्मसमर्पण। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्वेता गर्ग, आप देख रहे हैं prime tv. आइए नजर डालते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खबरों पर। सीएम योगी आदित्यनाथ का आज कई जगह कार्यक्रम है। सीएम योगी आज जनता दर्शन करेंगे और वहीं चयनित डीएसडब्ल्यू को नियुक्ति पत्र वितरित करेंगे। जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारियों को 5KD CM आवास पर नियुक्ति पत्र वितरित करेंगे। सीएम आवास पर दोपहर 12:30 बजे ही कार्यक्रम होगा। कोविड संबंध में टीम 9 बैठक भी करेंगे और इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में यूपी बीजेपी पिछड़ा वर्ग सम्मेलन कार्यक्रम में शामिल भी होंगे। खबर लखनऊ से है, जहां यूपी बीजेपी पिछड़ा वर्ग सम्मेलन का आज आयोजन होने जा रहा है, जहां सीएम योगी आदित्यनाथ कई कार्यक्रमों में शिरकत करेंगे। आपको बता दें कि जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारियों को 5KD CM आवास पर नियुक्ति पत्र वितरित करेंगे और सीएम आवास पर दोपहर 12:30 बजे ये कार्यक्रम होगा। कोविड संबंध में टीम 9 बैठक भी करेंगे और इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में यूपी बीजेपी पिछड़ा वर्ग सम्मेलन में कार्यक्रम में शामिल भी होंगे। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता गौरव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो गौरव, आज क्या कुछ कार्यक्रम है सीएम योगी आदित्यनाथ का?
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार दौरे भी कर रहे हैं और लगातार उनके द्वारा अलग अलग कार्यक्रम में जाकर जनता संवाद भी किया जा रहा है। माना जा सकता है जिस तरह से 2019 में भी भारतीय जनता पार्टी
पार्टी द्वारा लोकसभा चुनाव के तहत सामाजिक सम्मेलन कराए जा रहे थे, उसके तहत ही उत्तर प्रदेश में ही उसी की तरह सामाजिक सम्मेलन आयोजित किए जा रहे हैं। 12 से 27 अक्टूबर तक ये सामाजिक सम्मेलन आयोजित किए जा रहे हैं। आज मुख्यमंत्री के अगर कार्यक्रम की बात करें तो कार्यक्रम में जनता दर्शन उनका हो चुका है। इसके बाद मुख्यमंत्री आपके इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुंचेंगे, वहां पर सामाजिक सम्मेलन है जो कि लोधी समाज का सामाजिक सम्मेलन है। वहां पर मुख्यमंत्री वहां के प्रतिनिधियों से मिलेंगे और वहां की जनता को संबोधित करते हुए आगामी विधानसभा चुनाव में उस समाज, लोधी समाज को अपने पक्ष में करने का प्रयास भी करेंगे। उसके बाद मुख्यमंत्री अपने आवास पर जो अभी नए नए जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी बने हैं और समाज कल्याण अधिकारी बने हैं, उनके जो पात्र हैं उनको नियुक्ति पत्र भी बांटेंगे। उसका मुख्यमंत्री कोविड-19 की बैठक को भी संबोधित करेंगे। और माना जा सकता है जिस तरह से आगामी 29 अक्टूबर को अमित शाह का दौरा है, गृह मंत्री अमित शाह लखनऊ आ रहे हैं सदस्यता अभियान की शुरुआत करने के लिए, तो उसकी तैयारियों का मुख्यमंत्री द्वारा जायजा भी लिया जाएगा।
गौरव, इसमें और कौन से मंत्रीगण साथ में मौजूद रहेंगे?
देखिए, अभी मैं आपको बता दूं, दारा सिंह चौहान शामिल होंगे, उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा, केशव प्रसाद मौर्य भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे, क्योंकि बड़े कार्यक्रम है और इन्हीं कार्यक्रमों की पटकथा पर भारतीय जनता पार्टी द्वारा 2019 में केंद्र सरकार में आई थी। तो माना जा सकता है कि सामाजिक सम्मेलन की जो उपयोगिता है वो बहुत महत्वपूर्ण रही है। इसी की तहत 19 की तरह ही सामाजिक सम्मेलन कराया जा रहा है। 15 दिन सामाजिक सम्मेलन हो रहे हैं। 12 अक्टूबर को उनकी शुरुआत हुई थी और 27 अक्टूबर का इनका समापन होगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। तो अभी हमने इस लखनऊ से बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे थे, जहां सीएम योगी की आज कई कार्यक्रम होने जा रहे हैं, जहां आज वो एक सम्मेलन में सम्मिलित होंगे और साथ ही पिछड़ा वर्ग सम्मेलन के आयोजन में कई लोगों को नियुक्ति पत्र भी अपने आवास पर बांटेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल अयोध्या दौरे पर थे। केजरीवाल ने आज सुबह हनुमानगढ़ी और रामलला के दर्शन किए। दर्शन के बाद केजरीवाल ने बड़ा ऐलान भी किया। केजरीवाल ने कहा कि अगर यूपी में हमारी सरकार बनती है तो प्रदेश के सभी लोगों को अयोध्या में रामलला के मुफ्त दर्शन कराएंगे। इससे पहले केजरीवाल ने सोमवार को सरयू नदी के तट पर वैदिक मंत्रों और भजनों के बीच सरयू नदी की आरती की थी और मां सरयू, भगवान श्री राम और देवताओं से दिल्ली, उत्तर प्रदेश और पूरे देश के कल्याण की कामना की। इस मौके पर केजरीवाल ने कहा, मां सरयू नदी से दिल्ली, उत्तर प्रदेश और पूरे भारतवर्ष के कल्याण के लिए प्रार्थना करता हूं। पूरा देश कोरोना के नाम से महामारी से पीड़ित है और पिछले कुछ दिनों से कुछ नियंत्रण है, लेकिन मैं समझता हूं कि भगवान राम, देवताओं की और मां सरयू नदी की कृपा होगी तो जरूर हम सब लोगों को इस महामारी से मुक्ति मिलेगी। अरविंद केजरीवाल ने अखाड़ा परिषद के पूर्व अध्यक्ष ज्ञानदास से भी मुलाकात की। बुजुर्गों के लिए स्पेशल व्यवस्था दिल्ली सरकार करेगी।
और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ अयोध्या से राघवेंद्र हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं। तो राघवेंद्र, क्या पूरी जानकारी मिल पा रही है? जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल का 2 दिवसीय अयोध्या का दौरा था, तो वहां पे क्या उनके कार्य रहा?
जी बिल्कुल श्वेता, अगर अयोध्या कल शाम को ये उसके बाद उन्होंने रामलला और हनुमानगढ़ी सरयू सारा उनके प्रोटोकॉल शामिल था और उनको देखना था, जिसको लेकर के ये शाम को सरयू आरती किए हैं। सरयू आरती में धर्मदास महाराज संत और अनेक अखाड़ा के ज्ञानदास जी, सब लोग इनके साथ में शामिल रहे। और आज सुबह में जब ये निकले हैं तो हनुमानगढ़ी का दर्शन किए हैं। दर्शन करने के बाद ये रामलला पहुंचे हैं। रामलला के दर्शन पूजा करने के बाद ये से मुखातिब हुए, तो जहाँ पे वो मीडिया से मुखातिब उसके बाद उन्होंने ये ऐलान किया है कि जिस तरीके में दिल्ली सरकार के द्वारा धर्म स्थलों का मैं दिल्ली की जनता को मैं ये करवाता हूँ, दर्शन करवाता हूँ। दर्शन करवाने के बाद उनको सारी व्यवस्था जो है वो दिल्ली सरकार देती है। उसी तरीके मैं जो है अयोध्या के लिए भी ये कल मैं कैबिनेट बैठक बुलाया हूँ दिल्ली में 11 बजे, और 11 बजे के बैठक के बाद ये ऐलान कर दूंगा कि अयोध्या जो दिल्ली की जनता है वो अयोध्या भी दर्शन करे कल ट्रेन से।
अच्छा राघवेंद्र, एक और चीज था, जिस तरीके से अभी रविवार को संतों द्वारा एक नाराजगी जताई गई थी, जिसके चलते 26 यानी सोमवार को एक या इनकी अरविंद केजरीवाल की जितनी भी होर्डिंग्स थी उस पर कालिख पोती गई थी, उसका क्या कारण था? किस वजह से साधु संत जो थे वो नाराज थे, जिस वजह से उन्होंने ये ऐसी हरकत की थी?
जी, जिस तरीके की नाराजगी जो है वो कुछ संतों के द्वारा उठाई गई थी और जिसमें कल आप देखा होगा कि मिनी बस स्टैंड पे वहां पे कुछ लोगों के अराजक तत्वों द्वारा उनके पोस्टर पे, बैनर पे कालिख पोती गई थी। इस साधु संत हैं जो कि नाराज चल रहे हैं इनसे, और ये भी कह रहे थे कि यूपी में ये अपनी दाल ना गला पाए।
जी बहुत बहुत शुक्रिया राघवेंद्र हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। AryanKhan DrugCase में गवाह बनाए जाने के बाद फरार हुए kiran gosavi को सोमवार रात लखनऊ के मड़िया पुलिस को फोन कर जानकारी दी कि वो थाने के पार है और आत्मसमर्पण करना चाहता है। इससे पहले उसने एक निजी न्यूज चैनल को फोन करके भी ऐसा ही कहा था। इसके बाद मड़ियाव थाना पर मीडिया के जमावड़ा देर रात तक लगा रहा, लेकिन वो थाने नहीं आया। वहीं एसीपी अलीगंज अखिलेश सिंह ने कहा कि किरण उनके यहां किसी मामले से वंचित नहीं है, ऐसे में यहां समर्पण करेगा और वैसे उनके यहां आने की सूचना मीडिया से ही पता चली है। वहीं इंस्पेक्टर मरियाम और kiran gosavi से बातचीत का ऑडियो भी वायरल हो रहा है। kiran gosavi के अंतिम लोकेशन लखनऊ के मड़ियाव थाने के राम राम बैंक चौक के पास से मिली है। मामले में AryanKhan की गिरफ्तारी के बाद उसके साथ सेल्फी लेकर सोशल मीडिया पर डालने वाला kiran gosavi चर्चा में आया था। उसके बॉडीगार्ड प्रभाकर सेल ने उस पर 25 करोड़ रुपए की डील करने का आरोप लगाया था। इसके बाद ही किरण केस में गवाह बनने के लिए भी तैयार हुआ था।
सर, एक जिम्मेदार अधिकारी हैं आपके पास फोन आते हैं, रिपोर्ट करते होंगे सर। नहीं, हम नहीं कह रहे जानते, लेकिन सर क्या कोई फोन आया था?
फोन तो बहुत सारे आ रहे हैं मेरे पास।
किसी ने जिक्र किया हो कि वो सरेंडर करना चाहता है?
नहीं, यहाँ कोई सरेंडर नहीं हो रहा है। किसी सरेंडर होने की कोई सूचना हमारे पास नहीं है। सूचना नहीं आपके पास? नहीं।
Hello
Hello sir, Madiyaon police चौकी।
हेलो, हाँ।
सर अभी चौकी पे हो आप?
नहीं, क्या है?
हेलो। नहीं सर, मुझे वहाँ पे मतलब आना था। मैं kiran gosavi बोल रहा हूँ।
हाँ,
तो सर मुझे मतलब जी
यहाँ क्यों आएंगे? यहाँ क्यों आएंगे? मड़ियाव क्यों जाएंगे?
सर। जी
मड़ियाव क्यों जाएंगे?
सर, मुझे ज़रा सरेंडर होना है सर।
क्या
सरेंडर होना है सर।
यहाँ क्यों सरेंडर होना है?
जी
मड़ियाव में क्यों सरेंडर होना है?
सर, क्योंकि नज़दीक का पुलिस स्टेशन यही है मेरे लिए।
नहीं, ऐसा नहीं है।
अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्रों ने आज यूनिवर्सिटी खोले जाने को लेकर शुरू किया है विरोध प्रदर्शन। यूनिवर्सिटी की ऑफलाइन क्लास को खोले जाने व एडमिशन को लेकर अनियमितता को लेफ्ट कर रहे छात्र हंगामा कर रहे हैं। छात्रों ने कहा कि 5 दिन में अगर यूनिवर्सिटी की ऑफलाइन क्लास नहीं शुरू की गई तो धरने पर बैठे रहेंगे। खबर अलीगढ़ से है, जहां छात्रों ने यूनिवर्सिटी के बाहर एक धरना प्रदर्शन किया है। जहां अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्रों का प्रदर्शन लगातार उनका जारी है। उन्होंने कहा कि अगर ऑफलाइन क्लासेस शुरू नहीं की गई तो छात्र लगातार धरना प्रदर्शन करते रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा, यूनिवर्सिटी की ऑफलाइन क्लास को खोले जाने व एडमिशन को लेकर अनियमितता को लेफ्ट कर रहे छात्र हंगामा। और छात्रों ने कहा कि 5 दिन में अगर यूनिवर्सिटी की ऑफलाइन क्लास शुरू नहीं की जाती है तो धरने पर बैठे रहेंगे छात्र।
आज जो ये मेमोरेंडम हमने दिया है, ये सीधी सीधी हमारी डिमांड है यूनिवर्सिटी खोलने की। पिछले 1.5 साल से मार्च 2020 में जो यूनिवर्सिटी बंद हुई थी पहले लॉकडाउन से, अब तक यूनिवर्सिटी खोलने का कोई भी हमारा एमयू एडमिनिस्ट्रेशन नाम नहीं ले रहा है। सारी अदर यूनिवर्सिटीज आप देखेंगे, सेंट्रल यूनिवर्सिटी सबको सब वर्क कर रही हैं, ऑफलाइन क्लासेस चल रही है, सारा वर्क चल रहा है, लेकिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक ऐसी यूनिवर्सिटी बची हुई है जो अभी तक खोलने का नाम नहीं लिया जा रहा है। तो हमारी वाइस चांसलर साहब से सीधी सीधी दरख्वास्त है और इस मेमोरेंडम के थ्रू हमने यही डिमांड रखी है कि हमारी यूनिवर्सिटी को जल्द से जल्द खोल लिया जाए, वरना हमने 7 दिन का टाइम दिया है, अगर 7 दिन के अंदर यूनिवर्सिटी नहीं का कोई नोटिस नहीं निकालते हैं खोलने का तो हम बहुत बड़ा आंदोलन करने जा रहे हैं, हम धरना देने जा रहे हैं। दूसरी बात, हमारी जो बहनें जो अब्दुल्ला हॉल में रहती हैं वो तैयारी करने की वजह से, एग्जाम की वजह से यहाँ आकर अलीगढ़ में आकर रूम किराए पर रहकर रह रही हैं। मतलब यहाँ पर जो गरीब बच्चे आके पढ़ते हैं वो फ्री में, मतलब उन्हें रहने के लिए हॉस्टल मिलता है, वो इसलिए यहाँ पर एडमिशन लेते हैं। अब वो 3-3 4-4 हज़ार रुपये महीना किराया दे रही हैं, फिर 3-4 हज़ार रुपये महीना खाने का दे रही हैं, तो कहाँ तक बच्चा अफोर्ड करेगा?
आज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने वाइस चांसलर साहब को एक मेमोरेंडम सौंपा है, जिसमें कि हमारी कुछ डिमांड्स हैं जो स्टूडेंट्स को मनवानी है। 7 दिन का टाइम दिया गया है, अगर 7 दिन तक वो डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो स्टूडेंट्स यहाँ बाब सैयद पर धरना देंगे। उसमें हमारी सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट डिमांड है कि यूनिवर्सिटीज़ ओपन होनी चाहिए। सारी यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो चुकी हैं, 1.5 साल हो गए हैं कोरोना को, लेकिन अभी भी हमारे वाइस चांसलर साहब सो रहे हैं या पता नहीं कहाँ हैं, तो वो इस चीज़ पे बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे कि स्टूडेंट्स का लॉस कितना हो रहा है।
ज्ञापन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट ने दिया है वाइस चांसलर साहब को, और इसमें उन्होंने 5 डिमांड्स रखे हैं, जिसमें ओपनिंग ऑफ the university है, एक इंक्वायरी के बारे में भी बात किया है, और कुछ जो नीचे की डिमांड्स हैं वो है regarding the centre for competitive examinations.
चल रहा है।
तो इस तरीके से 6 डिमांड्स हैं और इन 6 डिमांड्स के जो चार्टर ऑफ मेमोरेंडम है।
जनपद मैनपुरी में निर्माण कार्य के सहयोगी लोहे की शटरिंग व सामान रोड के किनारे बड़ी तादाद में पड़ा हुआ है। बीती रात चार चोर अपने निजी वाहन लेकर आए और कस्बा बिछवा में निर्माणाधीन पुल के नीचे पड़ी लाखों रुपए की सेटिंग को लोड कर भागने की फिराक में थे। तभी मुखबिर की सूचना पर पहुंची पुलिस ने छापा मारकर चोरी करते हुए चार चोरों को रंगे हाथ दबोच लिया। चोरी करने वाले गिरोह के चारों सदस्य जनपद मैनपुरी के थाना बेवर क्षेत्र के रहने वाले हैं, जिन्होंने यह पहली बार घटना को अंजाम दिया है। फिलहाल पुलिस ने चारों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
चार शातिर चोरों को बिछवां पुलिस ने काफ़ी मेहनत करते हुए रंगे हाथ पकड़ लिया। कल रात की घटना है। एक सूचना मिली कि नहीं कुछ चोर मिलकर जो प्लेटें होती हैं, लोहे की प्लेटें जिस पे बीम बनाए जाते हैं, उसको चोरी कर रहे हैं। इस सूचना पे पुलिस गई तो ये लोग भागने का प्रयास किए, लेकिन पुलिस ने घेर मारकर इनको पकड़ लिया।
मथुरा के कलेक्ट्रेट सभागार में उत्तर प्रदेश ब्रज तीर्थ विकास परिषद के उपाध्यक्ष शैलजाकांत मिश्रा की अध्यक्षता में बैठक की गई। बैठक में नगर निगम, लोक निर्माण विभाग और जल निगम, विद्युत विभाग और प्रदूषण नियंत्रण आदि विभाग के अधिकारियों ने बैठक ली है, जिसमें निर्देश दिए गए हैं कि कुंभ मेला स्थल पर भरा पानी और उसका समतलीकरण तत्काल करा दिया जाए ताकि उत्सव की तैयारियां शुरू हो सके।
10 दिवसीय इस ब्रज रज उत्सव में लगने वाले हुनर हाट में करीब 150 से अधिक निर्मित उत्पाद बनाने वाले शिल्पियों की दुकानें लगनी है। इसके अलावा 2 दर्जन से अधिक फूड को लगाए जाएंगे, जहां ब्रजवासियों को देश भर के अलग अलग क्षेत्रों के लजीज व्यंजन खाने को उपलब्ध रहेंगे। दिवाली के लगभग मैदान में हुनर हाट लगना प्रारंभ हो जाएगा। मथुरा में बढ़ते डेंगू के प्रकोप से मरीजों को जिला अस्पताल द्वारा दी जा रही सुविधाओं का जिलाधिकारी मथुरा नवनीत सिंह चहल ने जिला अस्पताल का आकस्मिक निरीक्षण किया। उन्होंने प्रत्येक मरीज के परिजनों से वार्ता की। मरीज के जल्द स्वस्थ होने तथा उन्हें अच्छा खाना, सुविधाएं और शुद्ध जल प्रदान करने के लिए जिला अस्पताल के अधिकारियों को निर्देश दिए गए। जिला अस्पताल में मरीजों से उनके स्वास्थ्य एवं अस्पताल द्वारा दी जा रही सुविधाओं के संबंध में जानकारी प्राप्त की। संभल में दिवाली त्योहार के मद्देनजर संभल एसडीएम व सीओ ने पटाखा गोदाम में जाकर निरीक्षण किया। इस दौरान पटाखा गोदाम स्वामियों में हड़कंप मच गया। दिवाली का त्योहार आते ही पटाखों का कारोबार भी बढ़ जाता है। पटाखे खतरनाक भी होते हैं और थोड़ी सी लापरवाही बड़े नुकसान का कारण बन जाती है। इसी को देखते हुए संभल में पटाखा गोदाम पर एसडीएम रमेश बाबू व सीओ अरुण कुमार और अग्निशमन विभाग द्वारा निरीक्षण किया गया, जिसमें सभी व्यवस्थाएं दुरुस्त पाई गईं।
दिवाली के त्यौहार को देखते हुए जो आतिशबाजी की दुकानें हैं, गोदाम है, उनको एक चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें सीओ साहब संभल और सीएफओ साहब भी साथ में हैं। और ये दुकानें इसलिए चेक की जा रही हैं कि इसमें किसी तरह की कोई अनियमितता तो नहीं की जा रही।
संभल के फतेहपुर उथमा ग्राम में बसपा प्रभारी विधानसभा 33 शकील कुरैशी का गांव के लोगों ने स्वागत किया। इस दौरान बड़ी संख्या में ग्रामवासी मौजूद रहे। वहीं बसपा नेता ने बताया कि फतेहपुर उथमा में पाल समाज के लोगों में हमें आमंत्रित किया है। उनके आमंत्रण पर वह गांव पहुंचे हैं, जिसमें प्रजापति समाज, पाल समाज और मुस्लिम समाज के लोग शामिल रहे। बसपा नेता शकील अहमद ने कहा कि यदि जनता उन्हें विधायक बनाती है तब वह शिक्षा पर अधिक ध्यान देंगे। सीतापुर के हर गांव थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक गांव में एक दिन से लापता व्यक्ति का शव गांव से बाहर गन्ने के खेत में अर्धनग्न अवस्था में पड़ा मिला। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और जांच शुरू कर दी है। परिवार वालों ने हत्या का आरोप लगाया है। परिजनों के मुताबिक किसी ने इन्हें 4 दिन पहले दोपहर में फोन कर बुलाया था। शाम तक घर नहीं आए तो खोज की जाने लगी और वहीं पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है।
पंचायती राज स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री उपेंद्र तिवारी ने पेट्रोल और महंगाई को लेकर दिए गए अपने बयान पर सफाई दी है। उन्होंने कहा, मेरे बयान को गलत तरीके से पेश किया गया। तिवारी ने कहा कि मैंने कहा था कि चार पहिया वाहन का इस्तेमाल 95% लोग नहीं करते हैं, लिहाजा बचे हुए 5% लोग ही तेल के बड़े दामों से प्रभावित हैं। उपेंद्र तिवारी के यहाँ आजादी के 75वें वर्ष पर आयोजित अमृत महोत्सव के अवसर पर स्वच्छ भारत अभियान संगोष्ठी में शामिल होने आए थे। खेल युवा कल्याण एवं पंचायती राज के स्वतंत्र प्रभार मंत्री उपेंद्र तिवारी ने इस दौरान संगोष्ठी में लोगों को स्वच्छता रखने और प्लास्टिक मुक्त भारत बनाने की शपथ भी दिलाई।
चर्चा करने आया हूँ, वो कतई मैं बयान नहीं दिया था। मैंने जो बयान दिया था, आप उस बयान को पढ़ेंगे तो उसमें पेट्रोल और फोर व्हीलर गाड़ी की बात उन्होंने की थी। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि पूरे देश में, पूरे उत्तर प्रदेश में कितनी पेट्रोल पे गाड़ियाँ फोर व्हीलर चलती हैं, उसके सापेक्ष था। दूसरा, महंगाई की बात थी। हमने कहा था अन्य राज्यों की तुलना कर लीजिए, कांग्रेस की सरकार है सबसे ज़्यादा हल्ला कर रही। राजस्थान में 112 रुपये लीटर है, दिल्ली सबसे ज़्यादा टैक्स आता है, जीएसटी, और वो एक छोटे से राज्य में वहाँ से भी 107-8 रुपये, 103 रुपये सबसे कम उत्तर प्रदेश में। तो आज इस मुद्दे पर, इसी पर मैं बात करना चाहता हूँ।
खबर रायबरेली से है, जहां अमृत महोत्सव का कार्यक्रम किया गया, जहां स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री उपेंद्र तिवारी ने शपथ ग्रहण दिलाई। उपेंद्र तिवारी ने इस दौरान संगोष्ठी में लोगों को स्वच्छता रखने और प्लास्टिक मुक्त भारत बनाने की भी शपथ दिलाई। उत्तर प्रदेश की अब तक की खबरों में बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।